नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं सूरदास के पद कक्षा दसवीं का भाग दो। तो चलिए शुरू करते हैं। मन की मन ही मांझ रही, मांझ का अर्थ होता है अंदर। गोपियां यहाँ पे कह रही कि हमारे प्रेम की भावना तो हमारे मन के अंदर ही रह गई है। कहिए जाय कौन पे उद्धव ना ही परत कही। अब उद्धव तुम ही बताओ कि हम अपने मन की बात किससे कहें। अवधि आधार आस आवन की तन मन बिथा सही। अवधि का अर्थ होता है समय, बिथा मतलब दुख दर्द। फिर गोपियां कह रही कि हम इतने ज़्यादा समय से यही आस में जी रहे थे, यही अभिलाषा से जी रहे थे कि जल्द ही श्री कृष्ण आएंगे, इसी के कारण हम बहुत सारे दुख दर्द भी सह रहे थे। अब इन जोग संदसनी सुनी सुनी बिरहिनी बिरह दही। संदसनी का अर्थ होता है संदेश और बिरहिनी बिरह दही का अर्थ है इंतजार की आग में जल रही। फिर गोपियां कह रही कि तुम कैसा संदेश लेकर आ गए हो, तुम्हारा संदेश सुनकर तो हम और भी ज़्यादा इंतज़ार की आग में जल रहे हैं। चाहती होती गुहारी जिथई तई उतई धार बही। गुहारी का अर्थ होता है रक्षा के लिए पुकारना। फिर गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि जब भी कोई भी रक्षा के लिए पुकारता है तो वह अपने रक्षक को पुकारता है, परंतु यहाँ पर तो योग की धारा उल्टी बह रही है, हमारे रक्षक ही हमारे दुख का कारण बने हुए हैं। सूरदास सब धीर धीरही क्यों मर्यादा न लही। धीर का अर्थ होता है धैर्य, मर्यादा का अर्थ होता है मर्यादा। फिर गोपियां कह रही हैं कि सूरदास अब हम इंतज़ार ही क्यों करें जब अब यह आशा ही नहीं रही कि वह आएंगे। तो चलिए आगे देखते हैं। हमारे हरि हारिल की लकड़ी, हरि मतलब होता है भगवान। हारिल एक प्रकार का पक्षी है जो हमेशा अपने हाथ में लकड़ी लेके रहता है। फिर गोपियां कह रही कि जो हमारे भगवान हैं वो तो एक हारिल की लकड़ी के समान है जिसे हमने एकदम कस के पकड़ा हुआ है। मन क्रम बचन नंद नंदन उर्री, यह दृढ़ करी पकड़ी। फिर गोपियां कह रही कि हमारे मन में, हमारे कर्म में, हमारे वचन में हम सिर्फ और सिर्फ कहने कहने गाते रहते हैं। हमने कहना शब्द को अच्छे से पकड़ लिया है। जागत सोवत स्वपन दिवस निसी कहना कहना जकरी। फिर गोपियां कह रही हैं जागते समय, सोते समय, सपने देखते समय, रात को दिन को हम सिर्फ और सिर्फ काना काना रटते रहते हैं। जकरी का अर्थ होता है रटना। सुनत जोग लागत है ऐसो ज्यों करुई ककरी। करुई का मतलब होता है कड़वी। फिर गोपियां कह रही हैं कि तुम्हारा यह योग का संदेश सुनकर तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई कड़वी ककड़ी हो। सूतो ब्याथा हमको ले आई देखी सुनी न करी। ब्याथा का अर्थ होता है बीमारी, पीड़ा।
फिर गोपियां उद्धव को कह रही हैं, तुम एक ऐसी बीमारी लेकर आ गए हो जिसके बारे में ना हमने कभी सुना है ना कभी देखा है। यह तो सुर तिन्ही ले सोपा जिनकी मन चक्री। तिन्ही का अर्थ होता है उन्हें। फिर गोपियां कह रही कि सूरदास यह संदेश तो उन्हें देना चाहिए जिनका मन चक्री के समान इधर उधर भटकता रहता है, परंतु हमारा मन तो श्री कृष्ण के पा, पास है, हम सिर्फ उन्हीं से प्रेम करते हैं। हरि है राजनीति पढ़ी आए। हमारे भगवान तो अब राजनीति पढ़कर आ गए हैं। पढ़ी आए का अर्थ होता है पढ़ना। समुझी बात कहत मधुकर के समाचार सब पढ़ाए। मधुकर यहाँ पे उद्धव के लिए प्रयोग हुआ गया है। ये एक भ्रमर, एक कीड़ा होता है एक प्रकार का जो फूलों के आसपास मंडराता रहता है। फिर गोपियां कह रही हैं कि यह उद्धव तो मधुकर बनकर आ गया है और सबके पास समाचार पहुंचा रहा है। एक अति चतुर होते पहले की अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए। फिर गोपियां कह रही हैं कि श्री कृष्ण तो पहले से ही इतने ज़्यादा चतुर थे और अब वो गुरु ग्रंथ पढ़कर आ गए हैं, इसलिए वो हमें भी पढ़ा रहे हैं। बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी जोग संदेश पढ़ाए। लगता है उनकी बहुत ज़्यादा बुद्धि बढ़ गई है जिसके कारण वो सबको योग का संदेश पढ़ा रहे हैं। दो भले लोग आगे के पर हित ढोलत धाये। हित ढोलत का अर्थ होता है दौड़ते फिरना। फिर गोपियां कह रही कि उद्धव तुम ही बताओ, पहले तो अच्छे अच्छे लोग, बड़े बड़े लोग भी फिरते रहते थे, दौड़ते रहते थे, आगे आते रहते थे दूसरों की मदद करने के लिए। अब अपने मन फेर पाहे चलत जू होते चुराए। परंतु अब तो कोई आगे ही नहीं आना चाहता है, कोई किसी की सहायता ही नहीं करना चाहता है। ते क्यों अनीति करे आपुन जो और अनीति छुड़ाए। आपुन का अर्थ होता है स्वयं, अनीति का अर्थ होता है अन्याय। फिर गोपियां कह रही हैं कि अब तुम ही बताओ, क्या ये हमारा धर्म नहीं है? ये क्या हमें स्वयं नहीं करना चाहिए कि हमें दूसरों को अन्याय से बचाना चाहिए? राजधर्म तो यही सुर जो प्रजा न जाहि सताए। जाहि सताए का मतलब होता है सताया जाना। फिर गोपियां कह रही हैं कि अब तुम ही बताओ, हमारा राजधर्म तो यही कहता है ना कि जो भी प्रजा है उसको सताया ना जाए, उसके हमेशा मिलने जाना चाहिए अपनी प्रजा से। फिर श्री कृष्ण हमारे साथ ऐसा क्यों कर रही हैं? तुम ये संदेश वापस लेके जाओ और उन्हें कहो कि वह स्वयं हमसे खुद मिलने आए। तो यहाँ पे हमारे सूरदास के पद कक्षा दसवीं खत्म होते हैं। आशा है आप लोगों को समझ आया होगा। धन्यवाद। सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए।